हेलो प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे Trigonometry के JEE Main 2023 के क्वेश्चंस की, राइट। ठीक है, वन बाय वन हम हर एक क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे, पर जब क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आएगा तो आप उसको होल्ड करके खुद से एक बार ट्राई करने की कोशिश करना, एंड then जब आपसे नहीं बने तो आप सॉल्यूशन को देखना, राइट। तो आपसे आपको क्या होगा ना, उससे ये फ़ायदा मिलेगा कि कॉन्सेप्ट भी आपका क्लियर होता चला जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। यहाँ पे tan inverse one minus root three upon three sorry one plus root three upon three plus root three plus sec inverse root of eight plus four root three upon six plus three root three is equal to. ठीक है, आपके सामने ये क्वेश्चन है, एक बार चेक करिए, ठीक है, एक बार ट्राई करिए आप इसको सोल्व करने के लिए, फिर सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। तो इसका सॉल्यूशन है यहाँ पर, अगर हम टेन इनवर्स इसमें से यहाँ पे रूट थ्री कॉमन ले लेते हैं तो ये क्या बन जाएगा, वन प्लस रूट थ्री बन जाएगा, और ऊपर भी क्या है आपका वन प्लस रूट थ्री है। क्लियर है। चलिए इसी के साथ इधर भी हम बात कर लेते हैं यहाँ पर। ठीक है, अगर यहाँ पे हम ध्यान से देखें तो सेक इनवर्स यहाँ पे फोर कॉमन ले लेते हैं और यहाँ पे थ्री कॉमन ले लेते हैं। ठीक है, तो फोर कॉमन लेंगे और थ्री कॉमन लेंगे तो फोर और यहाँ पे आएगा थ्री, ऊपर क्या रहेगा, यहाँ पे आ जाएगा टू प्लस रूट थ्री, और यहाँ पे भी कितना जाएगा, थ्री कॉमन लेंगे तो टू प्लस रूट थ्री आ जाएगा। ठीक है, अब देखिए यार ये तो कैंसिल हो गया आपका और ये भी कैंसिल हो गया आपका। ठीक है, तो क्या निकल कर आया, टेन इनवर्स यहाँ पे आ गया one by root three plus sec inverse, देखो रूट फोर बाई थ्री है ना, तो फोर का रूट हो जाता है टू के बराबर है ना, तो ये हो जाएगा टू बाई रूट थ्री। ठीक है, अब देखिए tan inverse one by root three जो है वो यहाँ पे हो जाता है पाई बाई थ्री के बराबर, पाई बाई सिक्स के बराबर, राइट। ठीक है, और ये भी कितना हो जाता है, पाई बाई सिक्स के बराबर होता है, तो यहाँ से हमारा आंसर आ जाएगा पाई बाई थ्री। ठीक है, तो पाई बाई थ्री यहाँ पर पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से, तो पहला ऑप्शन यहाँ पर करेक्ट है। ठीक है, चलिए तो देख सकते हैं हम यहाँ पे सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्ट वैल्यू हमें बतानी थी, राइट। स्टार्ट करते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन है यहाँ पर, the set of all values of lambda for which the equation cos square two x minus of two sine to the power four x minus two cos square x is equal to lambda has a real solution x is. ठीक है, यहाँ पे हमें लेमडा की वैल्यू बतानी है ना, सेट बताना है पूरे वैल्यूज का। तो स्टार्ट करते हैं यहाँ पर सोल्व करना। देखिए इसको रखेंगे हम एज इट इज, ये टू एक्स है, है ना, इसको हम चेंज करेंगे ना, इसको हम चेंज करेंगे। देखो कैसे चेंज करेंगे यहाँ पे, इसको यहाँ पे हम लिख सकते हैं टू बाहर है, टू बाहर रखेंगे, इसको लिख सकते हैं साइन स्क्वायर एक्स का स्क्वायर, ठीक है, माइनस यहाँ पे देखो ध्यान से देखेंगे तो टू को स्क्वायर एक्स है, और टू को स्क्वायर एक्स जो होता है यहाँ पे one plus cos two x के बराबर होता है, ठीक है। अब देखिए यार, है ना, यहाँ पे हम क्या करेंगे, टू से मल्टीप्लाई और टू से डिवाइड कर देंगे। तो ये टू से डिवाइड करेंगे तो टू का स्क्वायर आएगा ना, तो टू का स्क्वायर से मल्टीप्लाई किया, टू का स्क्वायर से डिवाइड भी कर देंगे, राइट है, है ना। तो यहाँ पे देखो ये हो गया आपका cos square two x minus का ये टू बाई फोर, ये हो जाएगा वन बाई टू, ठीक है। टू साइन स्क्वायर एक्स का स्क्वायर है, राइट। अब देखो टू साइन स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं वन माइनस का कोस टू एक्स माइनस यहाँ पे है वन प्लस का कोस टू एक्स, ठीक है। देखिए आगे सोल्व करेंगे, cos square two x again आ गया, यहाँ पे इसका स्क्वायर ओपन करेंगे तो क्या क्या आएगा, माइनस का वन बाई टू, वन का स्क्वायर वन प्लस यहाँ पे आएगा cos square of two x minus का टू कोस टू एक्स है ना, ये कितना है माइनस का वन माइनस का कोस टू एक्स। अब अगर आप ध्यान से देखोगे यहाँ पे तो ये देखो ये टर्म माइनस का वन बाई टू से मल्टीप्लाई होकर क्या बन जाएगा, प्लस का कोस टू एक्स बन जाएगा, जो कि कैंसिल हो जाएगा इसके साथ में, ठीक है। आगे अगर हम बात करें तो देखो यहाँ पे कोस स्क्वायर टू एक्स है और ये माइनस का one by two cos square two x है, तो यहाँ पे आ जाएगा one by two cos square of two x, ये माइनस का वन बाई टू और माइनस का वन, माइनस का थ्री बाई टू हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए यार ये अगर x यहाँ पे रियल वैल्यूज है ना, देखा लिखा हुआ है ना has a real solution x, that means real values है, है ना। तो यहाँ पे अगर हम कोस टू एक्स की बात करें तो माइनस वन से वन ही रहेगा, ठीक है ना भाई, कोस की रेंज माइनस वन से वन होती है, स्क्वायर करेंगे तो जीरो से वन हो जाएगा, तो cos square of two x जो है वो यहाँ पे रहेगा जीरो से वन, और अगर मैं यहाँ पे इसको वन बाई टू से मल्टीप्लाई कर दूँ तो ये आ, ये हो जाएगा जीरो बाई टू और ये हो जाएगा वन बाई टू। और अगर मैं minus three by two subtract कर दूँ तो यहाँ पे आ जाएगा माइनस का थ्री बाई टू और यहाँ पे आ जाएगा माइनस का थ्री बाई टू, यहाँ पे भी आ जाएगा माइनस का थ्री बाई टू। सब जगह हमने माइनस का थ्री बाई टू जोड़ दिया एक तरह से, ठीक है। अब ध्यान से देखेंगे तो ये तो हमारा लेमडा है ना, ये तो हमारा क्या था, लेमडा था। स्टार्टिंग से हम लास्ट तक क्या चल रहे हैं, लेमडा को लेकर चल रहे हैं, राइट। तो ये तो हमारा लेमडा हो गया, और लेमडा कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, माइनस का थ्री बाई टू से लेकर, क्योंकि जीरो हो गया ना ये तो, और यहाँ पे आ जाएगा माइनस का वन बाई टू, ठीक है, सॉरी माइनस का वन हो जाएगा। माइनस का थ्री बाई टू में से अगर वन बाई टू ऐड कर देंगे तो माइनस का वन आ जाएगा। तो अगर ऑप्शन वाइज बात करें तो देखो ये जो ऑप्शन है ना, ये सेकंड वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, माइनस थ्री बाई टू से लेकर माइनस का वन। आई होप क्लियर हो गया होगा बेटा आपको। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, एक बार ऑप्शन चेक कर लेते हैं इसका ना, सेकंड ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे, if tan fifteen degree plus one upon tan seventy five degree plus tan one zero five degree plus tan one ninety five degree is equal to two A, ठीक है, then the value of A plus one by A is, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसको भी। देखिए ये टेन फिफ्टीन डिग्री लिखा हुआ है प्लस इसको हम लिख सकते हैं one upon tan ninety minus का फिफ्टीन डिग्री, चलेगा भाई, सेवेंटी फाइव डिग्री होता है ना। अब इसके बाद में यहाँ पे टेन वन जीरो फाइव डिग्री है, इसको भी हम नाइन्टी प्लस फिफ्टीन डिग्री लिख सकते हैं ना, तो यह आ जाएगा प्लस का one upon tan ninety plus fifteen degree. अगला ये देखो ध्यान से, अगर इसको ध्यान से देखें तो ये one eighty plus fifteen degree लिखा हुआ है ना, तो प्लस टेन वन एटी प्लस का फिफ्टीन डिग्री। अब अगर हम गौर करेंगे तो ये तो एज इट इज है, टेन फिफ्टीन डिग्री आ जाएगा। देखो टेन नाइन्टी माइनस थीटा जो कि कोट थीटा के बराबर होता है ना, तो ये कोट फिफ्टीन डिग्री है, अगर ऊपर लेकर जाएंगे तो वापस से क्या बन जाएगा, टेन फिफ्टीन डिग्री बन जाएगा, ठीक है। Tan ninety plus theta minus का कोट थीटा के बराबर होता है। अगर मैं यहाँ पे इसको रेसिप्रोकल लेकर करूंगा यहाँ पे तो माइनस का टेन फिफ्टीन डिग्री आ जाएगा वापस से। और ये देखो tan one eighty plus fifteen degree third quadrant में टेन कैसा होता है, पॉजिटिव होता है, दैट मीन्स ये एज इट इज आ जाएगा।
ठीक है, ये तो आपका कैंसिल हो गया, तो आंसर कितना आ गया, टू टेन फिफ्टीन डिग्री आ गया। और ये किसके बराबर है आपका, टू ए के बराबर है। तो यहाँ से ए कितना आ गया, ए आ गया, देखो कैंसिल हो गया ना टू से टू, तो ए आ गया टेन फिफ्टीन डिग्री के बराबर। अब देखिए टेन फिफ्टीन डिग्री की जो वैल्यू होती है ना वो हमें याद होनी चाहिए, और अगर याद नहीं है तो हम यहाँ पे इसको साइड में निकाल सकते हैं। वैसे इसकी जो वैल्यू होती है टू माइनस रूट थ्री के बराबर होती है, ठीक है, पर किसी को लगता है कि हमें निकालना चाहिए तो आप निकाल सकते हो। टेन फिफ्टीन डिग्री को लिख सकते हैं सिक्सटी माइनस का फोर्टी फाइव, ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ से tan A minus tan B, तो टेन सिक्सटी माइनस का टेन फोर्टी फाइव डिग्री अपॉन में वन माइनस का वन प्लस का tan A tan B, tan sixty tan forty five, ये होता है रूट थ्री माइनस का वन अपॉन वन प्लस ये हो जाएगा रूट थ्री। तो अगर रेसी इसको रेशनलाइज करेंगे तो रूट थ्री माइनस वन से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर देंगे तो आ जाएगा रूट थ्री माइनस वन का whole square upon three minus का वन जो कि टू हो जाएगा, ठीक है। उसको ओपन करेंगे तो वहाँ से आ जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर फोर प्लस का वन, सॉरी थ्री प्लस का वन फोर माइनस का टू रूट थ्री अपॉन में टू है, तो आंसर कितना आ जाएगा टू माइनस रूट थ्री। जैसे कि मैंने बताया आपको टू माइनस का रूट थ्री आएगा, यहाँ पे ए की वैल्यू आ गई टू माइनस का रूट थ्री, ठीक है। अब देखिए हमें क्या चाहिए, a plus one by A है ना, तो यार यहाँ पे हम a plus one by A अगर निकालते हैं तो ये आ जाएगा two minus root three plus one upon two minus का रूट थ्री। अगर आप इसको रेशनलाइज करोगे तो आ जाएगा टू माइनस का रूट थ्री प्लस, रेशनलाइज करेंगे two plus root three factor से मल्टीप्लाई डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाता है टू प्लस रूट थ्री, ठीक है। तो यहाँ पे रूट थ्री से रूट थ्री कैंसिल हो जाएगा, आंसर आएगा फोर। तो ये पहला वाला जो ऑप्शन है ना वो करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। आप हर एक स्टेप को अच्छे से समझ सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे टेन फिफ्टीन डिग्री की जो वैल्यू है वो याद होना चाहिए अपने को, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर पहला हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, if the solution of the equation log cot x base cos x plus four log tan x base sin x is equal to one, x belongs to zero to pi by two, is sine inverse alpha plus root beta by two, where alpha comma beta are integers, then alpha plus beta is equal to। ठीक है, देखिए ऐसे ऐसे क्वेश्चन में घबराना नहीं होता, एक बार आप इसको पॉज करके सोल्व करने की कोशिश करो, ठीक है, फिर सॉल्यूशन स्टार्ट करते हैं। अब देखिए यहाँ पे कोट एक्स है, टेन एक्स है, साइन एक्स है और कोस एक्स है, तो क्या हम कोट एक्स को sine x cos x cos x में कन्वर्ट कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। टेन एक्स को कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे कन्वर्ट कर लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा लॉग कोट एक्स को हम लिख सकते हैं cos x upon sine x, तो m अपॉन एन लॉग में है तो log m minus log n हो जाता है, तो ये हो जाएगा लॉग कोस एक्स माइनस का लॉग साइन एक्स और बेस है आपका कोस एक्स, तो यहाँ पे भी बेस कोस एक्स है और यहाँ पे भी वो बेस क्या जाएगा, कोस एक्स आ जाएगा। अब देखिए यार ये ऐसा हम क्यों कर, कैसे कर पाए, क्योंकि देखो जीरो से पाई बाई टू दे रखा है एक्स, और जीरो से पाई बाई टू ऐसा क्वाड्रेंट है जिसमें सारे Trigonometry रेशियो कैसे होते हैं, पॉजिटिव होते हैं, इसलिए हम लॉग में अलग कर पाए, सेपरेट कर पाए। अगर ये ऐसा नहीं होता तो हम सेपरेट नहीं कर सकते हैं क्योंकि लॉग भी डिफाइंड होना ज़रूरी है, राइट। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा, प्लस का फोर टाइम्स यहाँ पे टेन एक्स को हम लिख सकते हैं sine x upon cos x, तो इसको भी प्रॉपर्टी से लिख देंगे log sine x base sine x plus log cos x, अच्छा सॉरी यहाँ पे माइनस आएगा ना, m upon n log m minus log n है ना, ठीक है, तो minus log cos x base sine x is equal to one, ठीक है। चलिए इसको फटाफट से देख लेते हैं। यहाँ पे कितना आएगा, log a बेस ए, जब ऊपर नीचे के log समान होते हैं तो वैल्यू कितनी होती है, वन होती है, राइट, ठीक है, वन हो जाएगी, minus log sine x upon में कोस एक्स, ठीक है, यहाँ पे कितना आ जाएगा, प्लस का फोर माइनस का four log cos x base sine x is equal to one, right, ठीक है, वन से वन तो गया है ना, फोर और ये जो टर्म है ना इसको उधर लेकर चल जाते हैं, तो four log cos x sine x और यहाँ पे आ जाएगा और प्लस माइनस का, ठीक, इसको इधर लेके गए तो प्लस का आएगा log sine x base cos x, ठीक है। अब यहाँ पे आ, यहाँ पे क्या करेंगे हम, आ, इसको किसी को भी एक और टी मान लो यार, है ना। अब एक बार सोचते हैं कि किसको टी मानने में फ़ायदा है, राइट, कि भाई जो भी आंसर आएगा वो टी की टर्म में आएगा, तो आ, सामने जाएगा कोस एक्स की पावर टी जाएगा, है ना, तो उसको साइन में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो दैट मीन्स अगर अपन इसको टी मानते हैं ना तो फ़ायदा है, ठीक है, इसको टी मानने में फ़ायदा है ना। तो ये हो जाएगा हमारा Log sine x base cos x बराबर टी, ठीक है। तो ये अगर टी है तो ये वन बाई टी है, आपको पता है ना, बेस और बेस और नंबर चेंज हो जाते हैं जब रेसिप्रोकल करते हैं तो, राइट। तो ये वन बाई टी है, तो यहाँ पे आ जाएगा four is equal to four by T plus का टी। एलसीएम एलसीएम लेके सोल्व करते हैं, टी स्क्वायर और फोर टी है ना, तो टी स्क्वायर माइनस का फोर टी प्लस का फोर बराबर जीरो, तो टी माइनस टू का होल स्क्वायर है बराबर जीरो। टी की जो वैल्यू आ गई वो यहाँ से कितनी आ गई बेटा, टू के बराबर आ गई। अगर टी टू है ना, that means ये टू है, तो हम यहाँ से देखो, यहाँ से इसको सोल्व कर सकते हैं कि अगर ये इसकी वैल्यू टू आ गई तो साइन एक्स बराबर किसके हो गया बेटा, कोस स्क्वायर एक्स के बराबर हो गया। और जैसे कि हमने पहले ही सोचा हुआ था कि इससे फ़ायदा होगा, राइट। देखो हमें साइन में चाहिए वैल्यू को, तो कोस स्क्वायर एक्स को हम लिख सकते हैं वन माइनस का साइन स्क्वायर एक्स, जिसमें लिख सकते हैं इसको साइन स्क्वायर एक्स प्लस का साइन एक्स और माइनस का वन बराबर जीरो। जब इसकी वैल्यू को सोल्व करोगे श्रीधराचार्य तरीके से तो आ जाएगा माइनस का one plus minus root under b square one minus का फोर ऐसे करेंगे तो प्लस का रूट फाइव बाई टू। तो दो वैल्यू आ गई, एक आ गई माइनस का one minus root five by two और एक आ गई माइनस का one plus root five by two. अब यार कौन सी वाली लेंगे, तो यहाँ पे समझ में आ रहा होगा आपको कि जीरो से पाई बाई टू में आपको पता है कि वैल्यू जो साइन की होगी वो पॉजिटिव होगी, तो यहाँ से तो नेगेटिव आएगा, that means ये तो नहीं ले सकते, it means ये ले लेंगे। तो यहाँ पे अगर हम इसको साइन एक्स बराबर है one minus root five by two, यहाँ पे लिख लेता हूँ, अगर साइन एक्स बराबर है रूट फाइव माइनस का वन बाई टू, तो एक्स बराबर हो जाएगा sine inverse root five minus का वन बाई टू। ठीक है, कंपेयर कर लेते हैं ना बेटा इसके साथ में, तो अल्फा और रूट बीटा, रूट बीटा में बीटा जो आएगा वो फाइव के बराबर हो जाएगा यार, क्या बोलते हो, और अल्फा जो है वो किसके बराबर हो जाएगा, कंपेयर करेंगे तो माइनस वन के बराबर हो जाएगा। तो यहाँ पे देखो दोनों की वैल्यू आ गई और हमें चाहिए अल्फा प्लस बीटा, तो जोड़ देंगे दोनों को, दोनों को जोड़ेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। ध्यान रखना है बेटा, है ना, कॉन्सेप्ट को क्लियर करते चलना है कैसे हम क्वेश्चन को बना रहे हैं। जब भी लॉग में क्वेश्चन आएगा साइन कोस टेन को जब भी जैसा भी बनेगा कोशिश करेंगे हम कुछ इस तरीके से इस क्वेश्चन को डील करें। ठीक है, चलिए फटाफट से आगे बढ़ते हैं। तो आंसर इज थ्री फोर, मतलब I mean option number three is correct. ठीक है, चलिए बेटा अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पर। तो sine inverse alpha upon seventeen plus cos inverse four by five minus का tan inverse seventy seven by thirty six is equal to zero.
और अल्फा जो है वो जीरो से थर्टीन के बीच में है, then sine inverse sine alpha plus cos inverse cos alpha is equal to, ठीक है। चलिए तो इसकी स्टार्टिंग करते हैं बेटा। देखो यार अल्फा कहाँ पर है, यहाँ पर है अल्फा, तो हम क्या करेंगे इस टर्म को अलग रखेंगे और इन इन दोनों टर्म्स को सोल्व करने की कोशिश करेंगे, जो कि यहाँ पर हो जाएगा साइन इनवर्स, ये हो जाएगा अल्फा अपॉन सेवनटीन, और हम दोनों टर्म को उधर लेकर चल जाते हैं, जो कि बन जाएगा tan inverse of seventy seven by thirty six और माइनस का cos inverse of four by five, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अल्फा निकालना है हमें, अल्फा निकालने के दोनों दोनों साइड में साइन ले लेंगे ना, टेकिंग साइन बोथ साइड्स है ना, तो साइन लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा साइन ऑफ साइन इनवर्स। अच्छा सब जानते हैं साइन ऑफ साइन इनवर्स लिखने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट लिख सकते हैं अल्फा अपॉन सेवनटीन बराबर आ जाएगा साइन ऑफ ये टेन इनवर्स, जो कि हम पी ले लेते हैं इसको, ये क्यू लिख रहे हैं ना, तो पी माइनस का क्यू, और सब जानते हैं कि इसको लिख सकते हैं sine P cos Q minus cos P sine Q. अब देखो यार साइन पी बोले तो साइन पी बोले तो यहाँ पे आ जाएगा sine of tan inverse seventy seven by thirty six. क्या हम tan inverse seventy seven by thirty six को साइन में कन्वर्ट कर सकते हैं? एक बार के लिए देख लेते हैं पॉसिबल है कि नहीं है ना। तो हम जानते हैं कि अगर tan inverse of seventy seven by thirty six की अगर हम बात करें तो अगर हम इसको ट्रायंगल रूल से सोचते हैं तो आपको पता है कि ये जो आपका होता है वो परपेंडिकुलर होता है और ये बेस होता है आपका। तो चलिए ट्रायंगल में ले चलते हैं इसको। अगर ये थीटा है तो थीटा के सामने वाला सेवेंटी सेवन हो गया और ये थर्टी सिक्स हो गया। अब इसकी कैलकुलेशन एक बार चेक कर लेते हैं कि इसका यहाँ पे हाइपोटेनस कितना आएगा, राइट। तो आप चाहो तो स्क्वायर कर सकते हो और हम यहाँ पे चेक कर लेते हैं तो यहाँ पे आएगा एटी फाइव, एटी फाइव आ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे हमें साइन पी, पी जो है वो ये है, हमें साइन इनवर्स के टर्म में चाहिए, तो साइन इनवर्स क्या लिख सकते हैं इसको, साइन इनवर्स लिख सकते हैं। देखो उसमें क्या आएगा, परपेंडिकुलर और अपॉन हाइपोटेनस, तो यहाँ पे आ जाएगा seventy seven by eighty five. अच्छा डायरेक्ट लिख सकते हैं ना, अभी बताया sine of sine inverse direct लिख सकते हैं, तो seventy seven upon eighty five cos Q, तो कोस ये आ जाएगा cos inverse four by five, that means four by five है ना, cos of cos inverse cancel हो जाएगा, माइनस का कोस पी। अब देखो अभी जैसे मैंने बताया, अब तो पी हम निकाल चुके हैं ऑलरेडी, अब इसको कोस इनवर्स में भी कन्वर्ट कर सकते हैं, वो क्या हो जाएगा बेस अपॉन हाइपोटेनस, तो that means यहाँ पे आ जाएगा thirty six upon eighty five multiply sine Q, Q ये रहा, तो अगर मैं इसको कन्वर्ट करूंगा तो ये आ जाएगा थ्री बाई फाइव, ठीक है। चलिए सब जानते हैं three four five right angle right angle triangle होता है बेटा, है ना। चलिए करें स्टार्टिंग इसको सोल्व करने की। इसको आप सोल्व वोल्व करोगे तो आपके पास कुछ आएगा अल्फा, इसके अंदर सोल्व ही कर लेते हैं, एट के बराबर आएगा, चेक कर लेते हैं यार, है ना। अल्फा अपॉन सेवनटीन है, eighty five five seventy seven into four माइनस का थर्टी सिक्स इंटू थ्री है ना, ठीक है, फोर कॉमन आ जाएगा ऊपर से ना, और ये अल्फ़ा अपॉन सेवनटीन है, सेवनटीन से गया फाइव टाइम्स, ठीक है, सोल्व करेंगे, फोर कॉमन ले लिया, क्या आ जाएगा सेवेंटी सेवन माइनस का nine into three twenty seven, twenty five नीचे है, राइट, सब्ट्रैक्ट कर देंगे, फिफ्टी आ रहा है कुछ, है ना, तो एट आ जाएगा। देखो एट आ गया ना, फिफ्टी अपॉन ट्वेंटी फाइव टू और टू इंटू फोर कितना हो जाएगा, एट आ जाएगा। बस हो गया काम खत्म, है ना। अब तो क्या करना है हमें, बस एट रखना है ना यहाँ पर, है ना, तो साइन इनवर्स साइन एट और कोस इनवर्स कोस एट आ जाएगा, right, sine inverse sine eight और कोस इनवर्स कोस एट आ जाएगा। अब यार देखो किसी को ये गड़बड़ मत कर देना यार कि साइन इनवर्स में साइन कट जाएगा, उसकी भी डोमेन होती है, रेंज होती है, ठीक है ना, डोमेन के अकॉर्डिंग बात करते हैं, राइट। तो यहाँ पे जो अल्फा होगा वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए, right, minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में होना चाहिए। तो इसको कन्वर्ट कर लेते हैं, एट लगभग होता है थ्री फाइव थ्री पाई के, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा ए माइनस का थ्री पाई माइनस का एट, है ना, थ्री पाई माइनस का एट आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा थ्री पाई माइनस का एट। और कोस इनवर्स कोस एट की बात करें तो वो टू पाई माइनस चलता है, जीरो से पाई चलता है क्योंकि, ठीक है ना, तो यहाँ पे एट माइनस का टू पाई आ जाएगा। सोल्व कर लो यार, है ना, ये कट गया आपका, तो आंसर कितना आ जाएगा, पाई आंसर आ जाएगा, इसका पहला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है, पाई इसका आंसर आ जाएगा। चेक कर लेते, पहला ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है भाई। ये माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होता है, जीरो से टू पाई होता है। अगर आप चाहो तो ग्राफ से भी चेक कर सकते हो, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा। Let S be the set of all solution of the equation cos inverse two x minus two cos inverse root one minus x square is equal to pi, x belongs to minus one by two से one by two, then x belongs to then summation of x belongs to S two sine inverse x square minus one is equal to, ठीक है। तो फटाफट से इसको चेक कर लेंगे बेटा, स्टार्ट करते हैं। देखिए यहाँ पे आ, अगर मैं इसको टू कोस इनवर्स है ना, इसको थीटा बोल देता हूँ फिलहाल के लिए सोल्व करने के लिए, तो लिखा हुआ है two cos inverse root one minus का एक्स स्क्वायर। देखो मैं आपको एक एक स्टेप दिखाऊंगा, डायरेक्टली डायरेक्टली कुछ भी नहीं करूंगा, एक एक स्टेप अपन यहाँ पर देखेंगे, ठीक है। तो अगर मैं कोस ले लेता हूँ दोनों साइड, तो ये आ जाएगा कोस थीटा बराबर कोस ऑफ टू थीटा बोल सकते हैं, है ना। और आप जानते हो कोस ऑफ टू थीटा को हम कैसे लिखते हैं, टू कोस स्क्वायर, है ना, Two cos square theta minus का वन। सोल्व करेंगे इसको तो ये देखो कितना हो जाएगा, cos of cos inverse one root one minus square आ जाएगा, स्क्वायर है तो यहाँ पे आ जाएगा टू वन माइनस का एक्स स्क्वायर माइनस का वन, जिसको हम लिख सकते हैं यहाँ पे वन माइनस का टू एक्स स्क्वायर। देखो कितना आसानी से निकली है ना, ये पूरा का पूरा को हम क्या लिख सकते हैं, कोस इनवर्स। देखो ये क्योंकि कोस थीटा बराबर है, थीटा अगर हम निकालें तो cos inverse root one minus का, sorry cos inverse one minus का टू एक्स स्क्वायर आ जाएगा, राइट। और यही तो हमारी कहानी थी, देखो यही तो हमारी कहानी है, देखो दिख रहा है आपको, यही तो हम कहानी स्टार्ट करी थी अपन, है ना। तो ये थीटा ही तो है ना, थीटा की जगह पे हम ये लिख देंगे। तो क्वेश्चन क्या बदल गया आपका, ये बदल गया cos inverse of two x minus का थीटा। थीटा क्या है, ये है ना cos inverse root, sorry root नहीं आएगा, डायरेक्ट है, है ना, वन माइनस का टू एक्स स्क्वायर बराबर है पाई। इसको उधर लेके चल जाते हैं, कोस इनवर्स टू एक्स बराबर pi plus cos inverse of one minus का टू एक्स स्क्वायर, ठीक है। दोनों साइड कोस ले लेते हैं, तो cos of cos inverse two x तो हो जाएगा टू एक्स के बराबर, और कोस पाई प्लस थीटा कितना हो जाएगा, minus cos pi plus theta हो जाएगा माइनस का कोस थीटा के बराबर। सोल्व कर लेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर माइनस का वन और ये माइनस का टू एक्स है ना, ठीक है। यहाँ से हम x की वैल्यू निकाल लेंगे यार, है ना, x की वैल्यू निकाल लेते हैं फटाफट से। कितना जाएगा, माइनस का b plus minus root under b square four, b square minus का फोर इसी करेंगे तो प्लस का एट अपॉन में टू ए है ना, तो टू प्लस माइनस ये ट्वेल्व हो जाता है जो कि टू रूट थ्री हो जाएगा और अपॉन में फोर है ना, तो यहाँ से आ जाएगा one plus root three by two और one minus root three by two. अब देखो यार ये तो हमारा x आ गया भाई, हमने जो वैल्यू निकाली वो x के लिए निकाली है, और x हमारा जो होता है वो माइनस वन बाई टू से वन बाई टू के बीच में होना चाहिए। तो क्या ये वन प्लस रूट थ्री कितना होगा, टू point सेवन थ्री समथिंग है ना, two point seven three by two करेंगे तो वन point समथिंग आएगा, तो वन point समथिंग तो ले ही नहीं सकते, इसका मतलब ये तो पॉसिबल ही नहीं है, है ना। अब वन माइनस का वन point सेवन थ्री करेंगे तो point सेवन थ्री माइनस का, और बाई टू करेंगे तो ये लगभग नेगेटिव आएगा, माइनस वन बाई टू से इसके बीच में आएगा, तो इसका मतलब ये चल जाएगा अपना, है ना, ये तो दौड़ेगा यार, है ना। तो x की एक वैल्यू आ गई one minus root three by two, और अगर मैं यहाँ से एक्स स्क्वायर की निकालता हूँ तो एक्स स्क्वायर की कितनी आ जाएगी, वन प्लस का थ्री माइनस का two root three by two, जिसको हम सोल्व करेंगे तो four by two one two minus का रूट थ्री। अच्छा सॉरी यहाँ पे फोर भी तो आएगा, स्क्वायर किया तो ये भी फोर होगा, है ना, ये भी तो फोर होगा ना, आ, भाई स्क्वायर करेंगे इसका तो वन इसका थ्री माइनस का टू रूट थ्री अपॉन में टू का स्क्वायर फोर हो जाएगा, तो वन प्लस थ्री तो फोर होता है, वन आ जाएगा, और माइनस का two by root three upon करेंगे तो माइनस का रूट थ्री बाई टू हो जाएगा ना। हमें चाहिए क्या, एक्स स्क्वायर माइनस का वन, एक्स स्क्वायर आ चुका वहाँ रखेंगे तो माइनस वन से प्लस वन कैंसिल हो जाएगा, है ना, तो ये आ जाएगा टू साइन इनवर्स ऑफ माइनस का रूट थ्री बाई टू, ठीक है, माइनस बाहर ले लेंगे तो माइनस का two sine inverse root three by two जाएगा पाई बाई थ्री, तो आ जाएगा यहाँ पे माइनस का टू पाई बाई थ्री। पहले ऑप्शन करेक्ट हो गया, देखो पहला ऑप्शन करेक्ट हो गया भाई ना। तो आप यहाँ पे हर एक स्टेप्स को चेक कर सकते हो बेटा, यहाँ पे किसी भी तरह का कोई डाउट हो वापस से दोबारा से रिकॉर्डिंग देख लेना है ना, और comment करके बता देना फिर अगर डाउट आए तो, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, पहला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, for a triangle A B C the value of cos two A plus cos two B plus cos two C is least if we, uh, its in radius is three and in centre is M, then which of the following is not correct, है ना। तो इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है वो हमें बताना है, ठीक है भाई, इसमें से कौन सा करेक्ट नहीं है वो हमें बताना है भाई, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट कर देते बेटा, है ना। अगर यार एक ट्राइंगल है और ये लीस्ट है ना, और इन रेडियस उसकी थ्री दे रखी है, इन सेंटर उसका एम दे रखा है, then which of the following is not correct है ना। तो चलिए भाई, अगर ये देखो लीस्ट है ना, ये लीस्ट है तो समझना ध्यान से, ये लीस्ट तभी होगा जब आपका जो ट्राइंगल है ना, जो ट्राइंगल है ये लीस्ट कब होगा, जब आपका ट्राइंगल कैसा हो जाए, इक्विलेटरल हो जाए, ठीक है। इक्विलेटरल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, ये लीस्ट हो जाएगा यार, है ना, लीस्ट हो जाएगा उस केस में। तो यहाँ पे अगर हम इक्विलेटरल की बात करें, दैट मीन्स ए बराबर बी बराबर सी किसके बराबर हो जाएगा, पाई बाई थ्री के बराबर हो जाएगा, ठीक है। ऐसा कुछ ट्राइंगल होगा। अगर हम देखो यहाँ पे इसकी वैल्यू से हमें मतलब नहीं है फिलहाल, इसकी वैल्यू हमें चाहिए नहीं, बस ये एक इंफॉर्मेशन थी जिससे हमें पता चल जाएगा कि ट्राइंगल कौन सा होगा। तो ये इक्विलेटरल ट्राइंगल है, ठीक है। अब बोला है कि इन रेडियस उसकी थ्री है। अच्छा देखो इक्विलेटरल ट्राइंगल की खासियत क्या होती है, साइड्स भी इक्वल होती है, एंगल भी इक्वल होता है, ठीक है। और अगर हम बात करें देखो तो एरिया जो होता है ना वो होता है root three by four A square, ठीक है, root three by four A square होता है एरिया ना, ठीक है। चलिए तो अब देखो यार यहाँ पे हमें एक इन्फॉर्मेशन पता है, इन रेडियस दे रखी है, तो इन रेडियस को आर से रिप्रेजेंट करते हैं और आर बराबर होता है डेल्टा अपॉन एस। एस होता है हाफ पेरीमीटर। तो अगर हम पेरीमीटर की बात करें, क्योंकि हमें वो भी निकालना रहेगा ना, तो पेरीमीटर की बात करें टू एस के बराबर होता है A plus A plus A जो कि थ्री ए हो जाएगा ना, यहाँ पे रख देंगे, डेल्टा की जगह पे आ जाएगा root three by four A square और यहाँ पे एस की जगह पे आ जाएगा थ्री ए बाई टू, कुछ कुछ कैंसिल हो रहा है, ये रूट थ्री आ जाएगा यहाँ पे, टू से फोर टू बार आ जाएगा और यहाँ पे ए आ जाएगा, राइट। तो ये बनेगा अपना A by two root three. और ये देखो कमाल की बात है, ये थ्री दे रखा है, इन रेडियस हमें तीन दे रखी है भाई ना, ठीक है। तो यहाँ तीन रख देंगे तो यहाँ से ए की जो वैल्यू आएगी वो सिक्स रूट थ्री आ गई। देखो अपने पास जो क्वेश्चन है ना वो मेनली यहाँ पे सोल्व हो गया। जैसे कैसे, देखो ए की जगह सिक्स रूट थ्री रख दें यहाँ पे ना, तो वो कितना हो जाएगा, अगर ए की जगह सिक्स रूट थ्री रख दे तो एरिया जाएगा रूट थ्री बाई फोर है ना, six root three into six root three, ठीक है। uh, यहाँ से कैलकुलेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर देते हैं, टू से गया थ्री टाइम्स, ये भी गया थ्री टाइम्स, ठीक है। तो थ्री थ्री ज़ा नाइन और ये स्क्वायर करेंगे तो नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन और रूट थ्री, तो आपका जो आंसर आएगा ट्वेंटी सेवन रूट थ्री आएगा। और ऐसे में ऑप्शन क्या दे रखा है, ऑप्शन दे रखा है twenty seven root three by two, मतलब प-, मुझे तो पक्का पता चल गया कि यही आंसर होने वाला है। ज़्यादा दिमाग ना लगा के इसको टिक कर से, करके भी आगे बढ़ा जा सकता है, ठीक है ना, इसको टिक करके भी आगे बढ़ा जा सकता है, क्योंकि JEE Main में तो एक ही ऑप्शन करेक्ट होता है। आपसे पूछा है नॉट करेक्ट, तो यही एक ऑप्शन बचेगा जो करेक्ट हो जाएगा। पर फिर भी हम सारे ऑप्शन को चेक करेंगे एक बार के लिए, ठीक है। दूसरा अगर हम बात करें यहाँ पर तो ये, ये वाला ऑप्शन देखो करेक्ट है, क्यों? क्योंकि ये कंडीशनल आइडेंटिटी है। तो साइन मतलब अगर एरिया सॉरी ट्रायंगल की बात करते हैं उस केस में कंडीशनल आइडेंटिटी हो जाती है sine two A plus sine two B plus sine two C बराबर sine A plus sine B plus sine C के बराबर, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। आ, ये करेक्ट है तो इसका मतलब यहाँ पे ये इनकरेक्ट हो जाएगा, है ना, ये भी ऑप्शन में नहीं आएगा, है ना। पेरीमीटर की बात करें, अभी जस्ट निकाला थ्री ए, तो three into six root three है ना, तो ये कितना आ गया एटीन रूट थ्री आ गया। देखो कमाल की बात ये भी मैंने बता ही दिया आपको। अब आपको ये, ये निकालना तो निकाल सकते हैं। M A dot M B को अगर हम निकालें तो कितना हो जाता है, M A dot M B बराबर हो जाता है यहाँ पे M A M B cos उनके बीच का एंगल। अरे यार एम ए एम बी, अच्छा एम यहाँ पे क्या होगा मानते हो यार, ए ये मान लेते हैं, ये बी मान लेते हैं, ये सी मान लेते हैं यार, क्या बोलते हो यार, है ना, और ऐसा कुछ है ना, ठीक है। हमें एम ए और एम बी चाहिए यार, कमाल की बात है एम ए और एम बी दोनों बराबर भी होंगे, ये भी समझ में आता है यार, है ना। अब देखो यार बहुत आसान है निकालना, कैसे निकालेंगे कि ये, ये जो है ना ये साइड निकाल सकते हैं, बहुत आसान है। देखो ये ए बाई टू जाएगी, आधी हो गई तो ना, ये ए बाई टू जाएगी, ये ए है ना, तो ये निकाल सकते हैं। ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा अगर हम निकालें तो root of A square minus A by two का स्क्वायर, तो ए स्क्वायर बाई फोर होता है, तो root three by two A हो जाएगा ना, root three by two A हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से अगर हम निकालें इसको तो root three by two into A, A कितना है यहाँ पर, ए हम ऑलरेडी निकाल चुके, ए हमारा सिक्स रूट थ्री के बराबर है ना, तो सिक्स रूट थ्री, तो ये थ्री टाइम्स कटेगा और ये थ्री थ्री नाइन आ जाएगा ना, नाइन आ गया। अब ये नाइन आ गया, हम ये जानते हैं कि ये जो अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल की बात करें तो इन सेंटर, सरकम सेंटर और आपका सेंट्रोइड सेम ही होता है। तो सेंट्रोइड आपको पता है ना, इसको टू इस टू वन में डिवाइड करता है, तो ये क्या हो जाएगा, टू ए बाई थ्री हो जाएगा, आई मीन ये टू नाइन बाई थ्री हो जाएगा, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा ना। अगर ये सिक्स हो गया तो बस हमें मैग्नीट्यूड पता चल गया, ये सिक्स है, ये सिक्स है। अच्छा, इनके बीच का एंगल तो आपको पता है ये सिक्सटी है, तो ये कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी हो जाएगा। तो वन ट्वेंटी हो गया ना, वन ट्वेंटी हो गया तो कोस वन ट्वेंटी कितना हो जाएगा, माइनस का वन बाई टू हो जाएगा। तो आंसर कितना आएगा, माइनस का यहाँ पे आ जाएगा थ्री सिक्सटी या एटीन, माइनस का एटीन आएगा। देखो ये भी करेक्ट हो गया, मतलब मैं जैसे बताया आपको, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन कौन सा करेक्ट हो जाएगा, आई I mean mean, इसके हिसाब से नोट करेक्ट कौन सा होगा, ये वाला, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके साथ में अगला क्वेश्चन। अच्छा, इसका ऑप्शन देख लेते हैं ना, इसका ऑप्शन तीसरा वाला करेक्ट है ना, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं एक बार के लिए, एक बार इसको ट्राई करो, ठीक है, एक बार इसको ट्राई करो फिर आप इसको सोल्व करते हैं, ठीक है। देखो यार यहाँ पे मैं क्या करूँगा, x को मान लूँगा टेन थीटा, दोनों ही सोल्व हो रहे हैं क्योंकि इस बार इस वजह से है ना। अगर मैंने x को टेन थीटा मान लिया तो थीटा कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, यार देखो x जो है जीरो से बन जा रहा है तो थीटा कहाँ से कहाँ तक हो जाएगा, वो जीरो से पाई बाई फोर हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से थीटा कितना आ जाएगा, x आ जाएगा टेन थीटा है ना, तो यहाँ पे x की जगह टेन थीटा रख देंगे, टेन थीटा रख देंगे, तो हम जानते हैं सोल्व करेंगे तो टू टेन इनवर्स वहाँ पे आ जाएगा वन माइनस का टेन थीटा अपॉन में वन प्लस टेन थीटा, जो कि हो जाएगा tan pi by four minus का थीटा, ठीक है। अगला बराबर में है ना, कोस इनवर्स है तो वहाँ पे आ जाएगा cos inverse of one minus tan square theta upon one plus tan square theta, जो कि यहाँ पे हो जाता है कोस टू थीटा, ठीक है। ये हो जाएगा कोस टू थीटा के बराबर, ठीक है बेटा। अब इसको सोल्व कर लेते हैं। देखो टेन इनवर्स से टेन कैंसिल हो जाएगा तो कितना जाएगा, टू से पाई बाई फोर मल्टीप्लाई करेंगे तो पाई बाई टू माइनस का टू थीटा बराबर टू थीटा, तो यहाँ से आ जाएगा फोर थीटा बराबर पाई बाई टू और थीटा बराबर आ जाएगा पाई बाई एट। तो थीटा बराबर पाई बाई एट आएगा, जो कि सॉल्यूशन है, क्योंकि हम ऑलरेडी जानते हैं कि जीरो से पाई बाई फोर के बीच में आएगा, ठीक है ना। सॉल्यूशन तो है, पर हमें यहाँ पे बात कर रहे हैं एक्स की, तो एक्स के अकॉर्डिंग अगर हम बात करें ना तो एक्स कितना हो जाएगा tan pi by eight, tan कितना हो जाएगा पाई बाई एट हो जाएगा यार, है ना। और टेन पाई बाई एट जो होता है वो रूट टू माइनस वन के बराबर होता है, रूट टू माइनस वन के बराबर होगा। तो यहाँ पे अगर हम वैल्यू की बात करें तो point फोर समथिंग, जो कि वन बाई टू से भी कम है ना। वन बाई टू से इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि ऑप्शन में देखो वन बाई टू का नाम आ रहा है, less than one by two ऐसे है ना, तो less than one by two है भाई ना, ये तो less than one by two होगा और एक ही तो सोल्यूशन आया, तो एक solution less than one by two, तीसरा वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। एक सॉल्यूशन वो भी less than one by two, तो तीसरा वाला ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, तीसरा ऑप्शन करेक्ट है। चलिए अगला क्वेश्चन है, the value of thirty six into four cos square nine minus का one, four cos square twenty seven minus का one, four cos square eighty one minus का वन और four cos square two forty three minus का वन, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं इसको। यहाँ पे देखो थर्टी सिक्स है, four cos square nine minus का वन है, four cos square twenty seven degree minus का वन है। देखिए यार इसको नाइन्टी माइनस का नाइन लिख सकते हैं ना, तो वो आ जाएगा four cos square ninety minus का नाइन, जिसको साइन स्क्वायर नाइन लिख सकते हैं ना, तो साइन स्क्वायर नाइन माइनस का वन। अच्छा देखो यार ये टू सेवेंटी माइनस का ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है, तो ये भी चेंज हो जाएगा यार ना, four sine square twenty seven degree minus का वन, ठीक है। अब यार ये देखो ये तो आपका चेंज हो गया राइट। अब हम क्या करेंगे, इसको और इसको साथ में ले लेंगे और इसको और इसको साथ में ले लेंगे, ठीक है। तो देखो मल्टीप्लाई करें यहाँ से यहाँ पे, तो देखो थर्टी सिक्स तो बाहर है आपका, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा four into four cos square nine into sine square nine. अच्छा देखो यार क्या आएगा, फोर तो एक फोर आएगा इंटू में four cos square nine into में साइन स्क्वायर नाइन। क्या हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, two sine nine cos nine का होल स्क्वायर। अगर ये two sine nine cos nine का होल स्क्वायर है तो हम जानते हैं कि वो टू साइन ए कोस ए की वजह साइन एटीन डिग्री हो जाएगा ना, तो ये आ जाएगा four sine square eighteen degree, ठीक है। अच्छा इसको इससे क्या भी है ना, अब इसको इससे करेंगे तो माइनस का फोर कोस स्क्वायर नाइन आएगा और इसको इससे करेंगे तो माइनस का फोर साइन स्क्वायर नाइन आएगा, तो माइनस का फोर कॉमन ले लेंगे तो अंदर क्या बचेगा, sine square nine plus cos square nine, जिसकी वैल्यू वन हो जाती है, ठीक है। आगे ये हो गया और प्लस का वन आ जाएगा, है ना।
सेम वही चीज़ यार यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे तो ऐसा होगा, देखो four sine square double angle, तो जो कि 54 डिग्री माइनस का फोर और प्लस का वन, यही तो आएगा। अब अगर ध्यान से देखें तो देखो 36 ये कितना हो गया, four sine square eighteen minus का थ्री हो जाएगा, और ये आ जाएगा four sine square fifty four degree minus का थ्री आएगा। अब ऐसे क्वेश्चन तो हमने क्लास में किए हुए हैं ना, ऐसे क्वेश्चन तो क्लास में किए हुए हैं जिसके अंदर four sine square theta minus का थ्री आ जाता है। तो हमारा दिमाग यहाँ पे चलता है कि हम क्या करें, साइन से मल्टीप्लाई कर दे इसको। तो देखो साइन एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या फ़ायदा होगा, ये हो जाएगा थर्टी सिक्स। देखो साइन एटीन से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया तो ऊपर क्या बनेगा, फोर साइन क्यूब एटीन माइनस का थ्री साइन। अच्छा अब ये तो जानते हैं ना, साइन थ्री थीटा बराबर होता है थ्री साइन थीटा माइनस का फोर साइन क्यूब थीटा। इससे फायदा करेंगे देखो है ना, जैसे हमने साइन से मल्टीप्लाई कर दिया ना ऊपर, तो ये क्या हो जाएगा four sine cube eighteen minus का थ्री साइन एटीन, जो कि हो जाएगा माइनस का साइन फिफ्टी फोर डिग्री और साइन एटीन अपॉन में आ जाएगा, है ना। ऐसे ही यहाँ पे भी देखो साइन फिफ्टी फोर से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया तो ऊपर क्या हो जाएगा, साइन का तीन गुना एंगल हो जाएगा फिफ्टी फोर का, है ना। तो यहाँ पे फिफ्टी फोर का तीन से मल्टीप्लाई कर दो तो यहाँ पे आएगा ट्वेल्व, वन थ्री फाइव जाए फिफ्टीन और एक सिक्सटी, वन सिक्सटी टू आ जाएगा, ठीक है। वन सिक्सटी टू आ गया है ना, ठीक है, वन सिक्सटी टू आ गया। और ये जो है वन एटी माइनस का वन एटीन डिग्री लिखा हुआ है, तो ये तो इससे कैंसिल हो गया यार, ठीक है, और ये इससे कैंसिल हो गया। अच्छा ये भी तो माइनस में आएगा ना, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया, तो आंसर कितना आ गया, थर्टी सिक्स ही आ गया ना वापस से यार। लोट लाट के इसका मतलब ये हो गया कि ये सब तो क्या बन गया आपका वन बन गया, और ये जो बचा हुआ आंसर थर्टी सिक्स ही हो गया, ठीक है ना। एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से, फोर्थ इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, है ना, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर 96 cos pi by thirty three, cos two pi by thirty three, four pi by thirty three, eight pi. अरे अच्छा देखो यार, अगर इसको सोचें ना तो पाई बाई थर्टी थ्री को हम थीटा मान लेते हैं फिलहाल के लिए। तो अगर ध्यान से देखो तो 96 cos theta, cos two theta, cos two square theta, cos two cube theta और कोस टू की पावर फोर थीटा। अरे यार ये तो सब समझते हैं ना यार, हम जानते हैं ये तो जीपी की सीरीज है कोस में, तो डायरेक्ट इसका आंसर लिख देते हैं नाइन्टी सिक्स साइन टू की टू इंटू लार्जेस्ट एंगल, तो यहाँ पे आ जाएगा टू की पावर फाइव थीटा अपॉन में टू की पावर फाइव साइन थीटा। यार देखो नाइन्टी सिक्स साइन यहाँ पे कितना जाएगा, टू की पावर फाइव थीटा हो जाएगा, तो यहाँ पे टू की पावर फाइव थीटा कितना होता है, देखो थर्टी टू होता है ना, तो थर्टी टू और थीटा क्या है पाई बाई थर्टी थ्री।
और यहाँ पे भी देखो थर्टी टू और sine pi by thirty three. अब यार एक चीज़ समझो है ना, ये तो कैंसिल हो गया ना, ये तो तीन बार कैंसिल हो गया, और thirty two pi by thirty three को हम लिख सकते हैं pi minus pi by thirty three, yes और नो। अगर इसको हमने पाई माइनस का पाई बाई थर्टी थ्री लिख दिया, that means sine pi minus theta कितना हो जाएगा, साइन थीटा हो जाएगा, ये भी कैंसिल हो गया। आंसर कितना आ गया, तीन आ गया ना। तो ये सीरीज देख के डरना नहीं है ना बेटा, ये एपी हो चाहे जीपी हो, तरीका है ध्यान रखो, एपी जीपी की सीरीज आपको बताई हुई क्लास के अंदर, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं इसके साथ में, पहला ऑप्शन करेक्ट है यहाँ पर, देख लेते हैं, बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है let S is equals to x belongs to minus pi by two से pi by two such that nine to the power one minus का tan square x plus nine to the power tan square x is equal to ten, है ना, and beta is equal to summation x belongs to S, है ना, ten tan square x by three, then one by six beta minus का fourteen whole square is equal to, ठीक है। क्वेश्चन बड़ा प्यारे uh, प्यारा है यहाँ पे। सेट में अगर देखा जाए तो सेट का क्वेश्चन बनता है यार, है ना, सेट का क्वेश्चन यहाँ पे बन जाता है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं यार यहाँ पे, है ना। देखो आ, ऐसा एक क्वेश्चन हम क्लास में भी करते हैं जिसके साइन और कोस आता है सिक्सटीन की पावर में, ठीक है। तो जैसे हम वहाँ पे करते थे वैसा ही यहाँ पे भी करेंगे, है ना। देखो ध्यान से, तो नाइन की power one minus tan square x को हम लिख सकते हैं नाइन अपॉन में nine sorry nine to the power ten tan square x, है ना, ठीक है, और plus nine to the power tan square x बराबर टेन। अब सबको समझ में आ गया होगा ना अपन क्या करने वाले हैं। Nine to the power tan square x को हम क्या मान लेंगे, टी मान लेंगे ना। तो ये क्या बन गया, नाइन बाई टी प्लस का टी बराबर टेन, सोल्व कर लेंगे यहाँ से, टी स्क्वायर माइनस का टेन टी प्लस का नाइन, इसका फैक्टर करेंगे सोल्व, तो यहाँ से आ जाएगा टी माइनस का नाइन और यहाँ पे आएगा टी माइनस का वन बराबर जीरो। टी की दो वैल्यू आ गई, वन और नाइन, है ना। और ये टी क्या है, nine to the power sine square x, या तो वन होगा जिसको हम नाइन की पावर जीरो लिख सकते हैं, या फिर नाइन की पावर वन। तो यहाँ से कंपेयर करें, अच्छा साइन स्क्वायर एक्स नहीं है, टेन स्क्वायर एक्स है, ठीक है। चलिए तो यहाँ से दो वैल्यू आ गई, या तो टेन स्क्वायर एक्स बराबर जीरो होगा, या फिर टेन स्क्वायर एक्स बराबर क्या होगा आपका, नाइन होगा, है ना, ठीक है। या तो टेन स्क्वायर एक्स बराबर जीरो होगा, या फिर टेन स्क्वायर एक्स बराबर वन होगा, है ना।
अब देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में तो एक्स ओनली एक ही सॉल्यूशन मिलता है जीरो, है ना, जहाँ पे जीरो होता है, और वन दो जगह पे मिलेगा, प्लस वन और माइनस वन, ठीक है। तो प्लस वन तो that means pi by four और minus one that means minus का पाई बाई फोर। तो टोटल सॉल्यूशन क्या क्या मिल गया, ये सॉल्यूशन हमें मिल गया है ना एक्स के, ठीक है। अब हमें बस यहाँ पे एक्स की वैल्यू रख रख के सोल्व करना है। तो पहला हम जीरो रखेंगे तो tan square zero one zero हो जाता है, प्लस टेन स्क्वायर यहाँ पे जाएगा pi by four upon three, तो पाई बाई यहाँ पे आ जाएगा twelve plus tan square pi by twelve. अच्छा किसी को लगता है माइनस कहाँ गया, स्क्वायर लगाओ बेटा, है ना, स्क्वायर की वजह से वो माइनस एज इट इज़ हो जाएगा, राइट। तो आ जाएगा two tan square pi by twelve. अभी बताया था आपको इसकी वैल्यू याद रखनी हमने को, टू माइनस का रूट थ्री, ठीक है, स्क्वायर कर देंगे इसका, तो यहाँ पे आ जाएगा टू इंटू टू माइनस का रूट थ्री करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा फोर प्लस का थ्री माइनस का फोर रूट थ्री है ना, यहाँ पे आ जाएगा फोर्टीन है ना, मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर्टीन माइनस का एट रूट थ्री, ठीक है। ये बीटा है ना, बीटा माइनस का फोर्टीन करेंगे तो वहाँ पे आ जाएगा माइनस का एट रूट थ्री का स्क्वायर है ना, तो one by six eight root three का स्क्वायर कितना हो जाएगा सिक्सटी फोर इंटू थ्री, ये टू और यहाँ से आ जाएगा थर्टी टू। फोर्थ ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा ना बेटा, फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाना चाहिए, चेक कर लेते हैं, बिल्कुल फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट है, ठीक है बेटा। तो समझना इस चीज़ को कि बेसिकली हमने स्टार्टिंग वैसे ही करी है जैसे हम क्लास में करते थे, सॉल्यूशन भी वैसे ही किया, सोल्व भी वैसे ही किया, एंड देन हमारे पास में जो ऑप्शन आया उसके हिसाब से हमने बीटा को सोल्व किया और बीटा हमें यहाँ पे रखना था, उसके बाद में आंसर हमने निकाल लिया, ठीक है। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन है, in a triangle A B C if cos A plus cos two cos B plus cos C बराबर two and the length of the side opposite to the angle A and C are three and seven respectively, then cos A minus cos C. देखो हमें क्या क्या दे दिया, एंगल ए के सामने साइड ए होती है स्मॉल ए, थ्री दे दिया, सी दे दिया सेवन है ना, ठीक है। कोस ए, अच्छा इसको हम ऐसे टू कोस बी को उधर ले जाते हैं तो इसको लिख सकते हैं cos A plus cos C बराबर टू माइनस का टू कोस बी, ठीक है। इसको हम सोच सोल्व कर सकते हैं ना, cos C plus cos D कितना होता है, two cos A plus C by two cos of A minus C by two, two common लेके इसको लिख सकते हैं वन माइनस का कोस बी।
ठीक है। अब यार हम जानते हैं कि ट्रायंगल, अगर ट्रायंगल की बात करें तो A plus B plus C जो तीनों एंगल होते हैं वो 90 के बराबर होते हैं बेटा, है ना, 90 के बराबर होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आ, ये A plus B plus C जो तीनों एंगल का सम कितना होता है, पाई के बराबर होता है। और अगर हम बाई टू कर देंगे तो पाई बाई टू हो जाएगा, राइट। देखो ए प्लस सी जो है अगर उसको निकाले तो पाई माइनस का बी हो जाएगा, तो हम इसको लिख सकते हैं पाई बाई टू माइनस का बी बाई टू, और कोस पाई बाई टू माइनस का बी बाई टू क्या हो जाएगा, साइन बी बाई टू हो जाएगा, है ना। कोस ए माइनस का सी बाई टू बराबर वन माइनस का कोस बी को हम लिख सकते हैं two sine square B by two, है ना। तो यहाँ से आ जाएगा four sine square B by two. क्या करेंगे, एक टू से तो टू चला गया आपका, साइन बी बाई टू से एक sine B by B by two चला गया आपका, है ना, ठीक है। साइन बी बाई टू से एक साइन बी बाई टू चला गया। अब क्या करेंगे, दोनों साइड में कोस बी बाई टू से मल्टीप्लाई कर देंगे ताकि ये वापस से कन्वर्ट हो जाए, राइट। तो हमने इसको कोस बी बाई टू से मल्टीप्लाई कर दिया दोनों साइड, और यहाँ पे क्या हो जाएगा two sine B by two into में कोस बी बाई टू, ठीक है। अब यार बी बाई टू को हम लिख सकते हैं, देखो बी बाई टू को हम क्या लिख सकते हैं यहाँ से, पाई बाई टू माइनस का A plus C by two, और हम जानते हैं पाई बाई टू माइनस का A plus C by two is nothing but अगर हम कोस ले रहे हो तो, तो वो हो जाएगा sine A plus C by two. Two से मल्टीप्लाई कर देंगे, टू से डिवाइड कर देंगे, इधर ले जाते हैं उसको। देखो ये तो क्या बन गया आपका साइन बी बन गया ना, और टू से इधर वाला टू है डिवाइड गया था उधर मल्टीप्लाई कर दिया हमने, है ना, तो ये आ जाएगा, ठीक है। अब देखो यार two sine A plus C by two और cos A minus C by two, देखो ऐसे देखो साइन ए प्लस बी है और into cos A minus B है, साइन ए प्लस बी है और into cos A A minus B है, तो वो क्या हो जाएगा आपका साइन, है ना, आ, अगर हम sine C plus sine D की बात करें ना, sine C sorry sine C plus sine D की बात करें तो उस केस में ही क्या बनता है आपका sine A plus C by two into cos A minus C by two. तो वहाँ पे अगर हम बात करें ना तो ये ये फॉर्मूला ध्यान रखना, हमने यहाँ पे कन्वर्ट कर रहे हैं, देखो sine C plus sine D है उसको हम लिखते हैं यहाँ पे two sine C plus D by two into cos C minus D by two, ठीक है। इसके अकॉर्डिंग यहाँ से यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो सी हमारा हो गया A by two, sorry C हो गया हमारा ए, है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा sine A plus साइन सी और बराबर है टू साइन बी। अब देखो साइन रूल हमें पता है, साइन रूल में जो साइन होता है उसको साइड के प्रपोर्शन में लिख सकते हैं, तो इसको मतलब यहाँ पे के लिख सकते हैं, इसको के सी और यहाँ पे के बी लिख सकते हैं। के कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ रहेगा ए प्लस सी बराबर टू बी। ए और सी हमें पता है, सेवन प्लस थ्री जो कि टेन हो जाएगा, तो टेन बराबर टू बी होगा तो बी बराबर कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा। अब बी बराबर फाइव आ गया तो cos A minus cos C हम निकाल सकते हैं, कैसे, कोसाइन रूल से। तो कोस ए माइनस का कोस सी बराबर हो जाएगा, कोस ए होता है बराबर B square plus C square minus का ए स्क्वायर अपॉन में टू बी सी, और माइनस कोस सी बराबर हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर माइनस का सी स्क्वायर अपॉन में टू ए बी। बस यहाँ पे रखना है अपने को ना, बी की वैल्यू रख देंगे फाइव का स्क्वायर ट्वेंटी फाइव प्लस सी का स्क्वायर कितना हो जाएगा यहाँ से, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन माइनस ए का स्क्वायर जो कि नाइन हो जाएगा, अपॉन में टू बी सी करेंगे तो टू बी फाइव है टेन इंटू सी सेवेंटी हो जाएगा यहाँ पे ना, माइनस का ए स्क्वायर की जगह कितना जाएगा नाइन प्लस बी स्क्वायर की जगह आ जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस का सी स्क्वायर की जगह आ जाएगा फोर्टी नाइन है ना, अपॉन में टू ए बी करेंगे तो यहाँ से आ जाएगा two into five ten into three करेंगे सेवन थर्टी आ जाएगा ना। ठीक है, सोल्व कर लेते हैं इसको, nine forty sixty five by seventy minus का वहाँ से आ जाएगा माइनस का फोर्टी प्लस का ट्वेंटी फाइव है ना, तो यहाँ पे आ जाएगा fifteen by thirty, one by two आ जाएगा ना, तो सेवेंटी एल सी एम आ गया और यहाँ पे आएगा सिक्सटी फाइव माइनस का यहाँ पे आ जाएगा थर्टी फाइव। ठीक है, thirty by seventy, three by seven आ जाएगा है ना, तो फोर्थ ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा थ्री बाई सेवन। ठीक है, चेक कर लेते हैं, एक सेकेंड, यहाँ पे सिक्सटी फाइव माइनस का थर्टी फाइव करेंगे थर्टी आएगा, थर्टी बाई सेवेंटी, एक सेकेंड कैलकुलेशन चेक कर लेते हैं अपन। तो यहाँ पे नाइन प्लस का ट्वेंटी फाइव माइनस का फोर्टी नाइन है ना, तो माइनस का फोर्टी, ठीक है, फिफ्टीन, फिफ्टीन बाई थर्टी हो जाएगा वन बाई टू। अच्छा माइनस का प्लस का वन बाई टू होगा ना, यहाँ पे प्लस आएगा सिक्सटी फाइव और प्लस का फाइव करेंगे seventy plus three, hundred by seven आएगा ना, हंड्रेड बाई सेवन आएगा, सेवेंटी आएगा, that means ten by seven, हाँ यहाँ पे टेन बाई सेवन ही आएगा। ठीक है, कैलकुलेशन में हल्की सी यहाँ पे मिस्टेक कर दी हमने। ठीक है, टेन बाई सेवन आंसर आएगा जो कि सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, चलिए बेटा आगे बढ़ते हैं इसी के साथ में अगला question, the sum of all the solution of this this function. ठीक है, अब देखिए यहाँ पे tan inverse two x upon one minus x square है और यहाँ पे cos inverse one minus x square upon two x है ना। एक बार चेक कर लेते हैं इस क्वेश्चन को। यहाँ पे JEE के अंदर जो है क्वेश्चन पूछा गया था, यहाँ पे यहाँ पे कोट इनवर्स आएगा, ठीक है, यहाँ पे कोट इनवर्स आएगा बेटा, यहाँ पे कोट इनवर्स आएगा, चेक कर लेंगे इसको, ठीक है। अब यार ये कोट इनवर्स है और यहाँ पे हमारा टेन इनवर्स है, ठीक है। तो अब इसको हम चेक सोल्व करेंगे। देखो माइनस वन से वन है तो आपको पता है एक्स नेगेटिव का केस अलग होता है और पॉजिटिव का केस अलग होता है। तो यहाँ पे दो केस बनेंगे। केस वन, जब आपका एक्स हो जाएगा माइनस वन से जीरो के बीच में, तो उस केस में तो देखो ये आ जाएगा tan inverse tan inverse two x upon one minus का एक्स स्क्वायर। इसको हम लिख सकते हैं, देखो रेसिप्रोकल है ना ये, कोट इनवर्स को हम लिख सकते हैं pi plus tan inverse, pi plus tan inverse two x upon one minus x square. अगर ये पॉजिटिव होता ना तो एज इट इज कर सकते थे अपन, है ना, और बराबर कितने पाई बाई थ्री है। सोल्व कर लेंगे यहाँ से, आ, तो पाई उधर चला जाएगा तो माइनस का टू पाई बाई थ्री बन जाएगा और यहाँ पे बन जाएगा two tan inverse two x upon one minus का एक्स स्क्वायर, ठीक है। टू से टू चला गया और tan inverse two x upon one minus x square को लिख सकते हैं टू टेन इनवर्स एक्स बराबर माइनस का पाई बाई थ्री। यहाँ से आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स बराबर माइनस का पाई बाई सिक्स, तो एक्स बराबर माइनस का टेन पाई बाई सिक्स, जो कि यहाँ पर हो जाता है वन बाई रूट थ्री, ठीक है। अगला सोल्व करेंगे अपन केस सेकंड, जिसमें एक्स क्या लेंगे हम, जीरो से वन लेंगे ना। अगर जीरो से वन लेंगे उस केस में as it is tan inverse में कन्वर्ट हो जाएगा, तो टेन इनवर्स यहाँ पे आ जाएगा two x upon one minus x square, और ये भी आ जाएगा tan inverse two x upon one minus x square, that means double हो जाएगा, राइट। तो यहाँ पे आ जाएगा टेन इनवर्स, अच्छा इसको हम टू टेन इनवर्स एक्स लिख सकते हैं, तो बराबर आ जाएगा पाई बाई ट्वेल्व। और अभी जस्ट हमने बताया था कि यहाँ पे अगर हम, सॉरी यहाँ पे पाई बाई सिक्स आएगा और टू से डिवाइड करेंगे तब जाके अब हमारा क्या आ जाएगा टेन इनवर्स एक्स बराबर आ जाएगा पाई बाई ट्वेल्व, और हम जानते हैं कि यहाँ से एक्स आ जाएगा tan pi by twelve, right. अब देखो बेटा टेन पाई बाई ट्वेल्व की वैल्यू फिफ्टीन डिग्री वापस से आ गया, अरे घूम फिर के फिफ्टीन डिग्री पे पहुंच जाते हैं अपन, ठीक है। तो टू माइनस का रूट थ्री वापस आ जाएगा, तो एक्स बराबर आ गया टू माइनस का रूट थ्री। अब हमें क्या करना है, यहाँ पे सम दे रखा है, देखो sum of these values, right. तो यहाँ पे माइनस का वन बाई रूट थ्री यहाँ से आ गया, और प्लस का टू माइनस का रूट थ्री यहाँ पर आ गया है ना। तो अगर हम इसको सोल्व करें तो ये एलसीएम ले लेंगे यहाँ पे, तो रूट थ्री यहाँ पे चला जाएगा, माइनस का यहाँ पे आ जाएगा माइनस का वन और माइनस का थ्री अपॉन में रूट थ्री और प्लस का टू, तो यहाँ पे आ जाएगा टू माइनस का फोर बाई रूट थ्री। देखो आंसर कुछ इस प्रकार से ही है, देखो फोर बाई रूट थ्री लिखा हुआ है, देखो लिख रहा है यहाँ पे भी, और अल्फा की जगह कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा। तो हमारा जो आंसर आ गया वो कितना आ गया बेटा, टू आ गया। ठीक है, एक बार चेक कर लेते हैं आंसर को, आंसर इज टू। ठीक है बेटा, भाई इसमें क्वेश्चन में देखो केसेस बनाना है अपने को ना, इंपॉर्टेंट क्या था, केस बनाना था, वो आपको आना चाहिए। ठीक है, चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं। The value of tan nine degree minus का टेन ट्वेंटी सेवन डिग्री माइनस का टेन सिक्सटी थ्री डिग्री प्लस का टेन एटी वन डिग्री है ना, इसको हम यहाँ पे देखेंगे। देखो यार ये टेन नाइन डिग्री है तो ये क्या लिखा हुआ है, कोट नाइन डिग्री लिखा हुआ है ना, तो देखो इसको साथ में ले लेते हैं, टेन नाइन डिग्री प्लस का कोट नाइन डिग्री, ये देखो माइनस का टेन ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है, तो ये भी नाइन नाइन्टी माइनस का ट्वेंटी सेवन लिखा हुआ है ना, तो माइनस कॉमन ले लेते हैं दोनों भी वापस से, क्या बन जाएगा ट्वेंटी सेवन डिग्री प्लस का कोट ट्वेंटी सेवन डिग्री। अब यार देखो हम जानते हैं कि tan theta plus cot theta जो होता है ना, उसमें यहाँ पे क्या बन जाएगा, यहाँ पे अगर हम चेक करें तो ये आ जाएगा हमारा, जैसे हम सोल्व करते हैं इसको जनरल सोल्व कर लेते हैं, तो साइन थीटा अपॉन में cos theta plus cos theta upon में साइन थीटा। अगर हम सोल्व करें इसको तो sine square theta plus cos square theta जो कि वन आ जाएगा, और अपॉन में साइन थीटा कोस थीटा आ जाएगा, इसको टू से मल्टीप्लाई करें तो आ जाएगा साइन टू थीटा है ना। ठीक है, तो बस हमें यहाँ पे यही लिख देना है ना, तो two sine two theta that mean sine eighteen degree plus sorry यहाँ माइनस आएगा, माइनस यहाँ पे आ जाएगा टू अपॉन में साइन फिफ्टी फोर डिग्री। ठीक है, अब यहाँ पे uh, इसकी जो वैल्यू है वो हमें पता होनी चाहिए। ठीक है, इसकी होती है root five plus one by four और इसकी हो जाती है root five minus one by four. Eight हमारा कॉमन आ जाएगा, एलसीएम ले लेंगे तो रूट फाइव माइनस का वन माइनस का रूट फाइव माइनस का वन, ठीक है, अपॉन में आ जाएगा, आ, इनका इस रेशनलाइज करेंगे, आई मीन इसको मल्टीप्लाई करेंगे A plus B A minus B, तो फाइव माइनस का वन है ना, फोर आएगा, यहाँ से टू आ जाएगा, ठीक है, और यहाँ से हम इसको सोल्व करें तो आ, ये सॉरी यहाँ पे कितना आएगा रूट फाइव माइनस का वन, ठीक है, तो रूट फाइव से रूट फाइव कैंसिल हो जाएगा, माइनस का टू आएगा, है ना। एक बार चेक कर लेते हैं, यहाँ पे इसकी जो वैल्यू आएगी वो चेक कर लेते हैं एक बार फटाफट से।
तो सॉरी यहाँ पे root five minus one by four आएगा ना, ये होगा और यहाँ पे प्लस आएगा, ठीक है। यहाँ पे root five minus one by four आएगा, root five plus one by four आएगा, राइट। यहाँ पे अगर हम एलसीएम लेंगे तो यहाँ पे आएगा root five plus one by four और यहाँ पे आएगा रूट फाइव माइनस वन, जिसका यहाँ पे प्लस वन आ जाएगा, ठीक है। अब ये देखो कैंसिल हो गया तो यहाँ पे कितना आएगा, प्लस का टू आएगा और यहाँ पे ये फाइव माइनस का वन फोर हो जाता है, फोर अप और एट कैंसिल होकर टू आ जाएगा, तो टू टू जा फोर हमारा आंसर आएगा यहाँ पे ना, फोर हमारा यहाँ पे आंसर आएगा, ठीक है। एक बार चेक कर लेते हैं इसका आंसर, फोर आना चाहिए इसका आंसर, ठीक है, चेक कर लेते हैं, फोर इसका आंसर है, राइट, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है साइन एटीन डिग्री की जो वैल्यू और साइन फिफ्टी फोर डिग्री की वैल्यू। साइन एटीन डिग्री होती है रूट फाइव माइनस का वन बाई फोर और साइन फिफ्टी फोर डिग्री होता है sine root five plus one by four, ठीक है। ये वैल्यू आपको ध्यान रखनी है, है ना। इसको निकाला भी जा सकता है, पर साइन फिफ्टीन डिग्री आसान निकालना इसका थोड़ा सा मुश्किल होता है, तो इनको याद कर लेंगे ना, ठीक है। अगला यहाँ पर है s is equal to x belongs to R such that sine inverse x plus one upon x square plus two x plus two minus sine inverse x upon root x square plus one is equal to pi by four, ठीक है। Then summation x belongs to S sine of x square plus x plus five pi by two minus का cos cos x square plus x plus five pi, है ना। बेसिकली ये क्वेश्चन भी सिंपल है, कैसे करेंगे, इसको इधर लेकर चले जाते हैं फटाफट से, तो यहाँ पे बन जाएगा साइन इनवर्स, इसको हम p बोल देते हैं, इसको हम q बोल देते हैं फिलहाल के लिए, है ना। तो साइन इनवर्स p बराबर आ जाएगा pi by four plus sine inverse q, और अगर हम दोनों साइड साइन ले लेते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा p बराबर साइन, इसका कितना हो जाएगा sine pi by four one by root two और cos of sine inverse q, ठीक है, प्लस कोस ए करेंगे वन बाई रूट टू और साइन यहाँ पे क्यू आ जाएगा, ठीक है। साइन इनवर्स क्यू आ गया और यहाँ पे कोस है ना, तो वन बाई रूट टू। अब देखो साइन इनवर्स ये जो क्यू है ना, आई I mean mean ये पूरा क्यू हमने वो इसको क्यू बोला हुआ है, अगर इसको हम ट्रायंगल रूल से, आई I mean mean, यहाँ पे हम जानते हैं कि ट्रायंगल में अगर हम लेकर चलते हैं इसको तो ये परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस होता है, तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस ये हो जाएगा, लेट सपोज ये थीटा है, तो ये कितना हो जाएगा, ये आपका वन हो जाएगा, ठीक है, ये आपका कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो अगर इसको साइन इनवर्स में कन्वर्ट, कोस इनवर्स में कन्वर्ट करेंगे तो one by root x square plus one हो जाएगा, राइट। तो आ जाएगा ऐसे, यहाँ पे आ जाएगा प्लस का one by root two, q की जगह पे क्यू रख देते हैं, यहाँ पे आ जाएगा x प्लस वन अपॉन में root two root x square plus one, इसको हम एज इट इज लिख देते पी को, x प्लस वन अपॉन में x प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस का वन, ठीक है, ये हो गया आपका, है ना। अब देखो यार यहाँ पे अगर मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ तो एक सॉल्यूशन मिल गया मुझे x बराबर माइनस का वन। अब मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ इसको, सोल्व करूँगा दोनों साइड स्क्वायर करके, तो यहाँ से आ जाएगा x प्लस वन का होल स्क्वायर प्लस का वन बराबर two into x square plus का वन। सोल्व कर लेते हैं, ये तो हमारा x square plus two x plus two था, है ना। यहाँ से आ जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का टू, टू से टू चला गया, इसको इधर लाएंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स बराबर जीरो। क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर माइनस का टू एक्स बराबर जीरो, तो एक्स की दो वैल्यू आ गई, एक तो आ गई जीरो और एक आ गई टू। एक्स की दो वैल्यू आ गई, एक तो आ गई आपकी जीरो और एक आ गई आपकी टू आ गई वैल्यू, राइट। तो यहाँ पे जीरो और टू दो वैल्यू आ गई। अब देख लेते हैं क्या हम यहाँ पे आ, ये जो ऑप्शन है इसके अंदर जीरो रख सकते हैं, टू रख सकते हैं, एक बार चेक कर लेते हैं फटाफट से। तो अगर मैं यहाँ पे टू रखता हूँ तो ये आ जाएगा थ्री, और यहाँ पे टू रखूँगा तो टू का square four plus four eight plus का टू टेन आ जाएगा, तो थ्री बाई रूट टेन आ जाएगा। यहाँ पे टू रखेंगे तो यहाँ पे आएगा टू और अपॉन में फोर प्लस का वन फाइव, तो क्या ये थ्री बाई रूट टेन और टू बाई रूट फाइव, समझेंगे ध्यान से। अ, अगर मैं इसको सोल्व करता हूँ यहाँ पे एक्स स्क्वायर एक्स स्क्वायर है माइनस का टू एक्स है और टू से टू कैंसिल हो गया, जीरो टू आंसर आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बना अपना sine inverse three by root ten बना, और यहाँ पे बना माइनस का sine inverse two by root five बना, और बराबर कितना है पाई बाई फोर है, ठीक है। तो हम ये जानते हैं कि साइन में अगर बड़ी वैल्यू होगी तो हमारा एंगल भी क्या आएगा, बड़ा आएगा, ठीक है, और छोटी वैल्यू होगी तो एंगल भी क्या आएगा, छोटा आएगा, राइट। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखो तो रूट फाइव और रूट टेन में कौन बड़ा है, यहाँ पे रूट टेन बड़ा है, है ना। तो अगर रेसिप्रोकल लेंगे तो वन बाई रूट टेन और वन बाई रूट फाइव में से कौन बड़ा हो जाएगा, वन बाई रूट फाइव बड़ा हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे हम इस दोनों साइड पे थ्री से मल्टीप्लाई कर दे तो थ्री बाई रूट फाइव बड़ा होगा यहाँ पे, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग अगर हम यहाँ पे कंसिडर करें तो टू जो हमारा जो सॉल्यूशन होगा ना वो यहाँ पे हम लेकर नहीं चलेंगे, राइट। क्यों नहीं लेकर चले, क्योंकि उस केस में जो जो डिफरेंस आ रहा है वो पाई बाई फोर के बराबर नहीं आएगा, ठीक है बेटा। अब यहाँ पे जीरो की बात कर लेते हैं, क्या जीरो हम ले सकते हैं क्या? तो जीरो रखेंगे तो आ रहा है वन अपॉन रूट टू, और ये भी कितना आ रहा है यहाँ पे जीरो रखेंगे तो वन आ रहा है। साइन इनवर्स वन कितना हो जाएगा, पाई बाई फोर हो जाएगा, सॉरी साइन इनवर्स जीरो आ रहा है यहाँ पे, और यहाँ पे आ रहा है one by root two, pi by four आ जाएगा, और माइनस का साइन इनवर्स जीरो जीरो हो जाएगा, ये तो वैलिड है ना। और अगर हम यहाँ पे माइनस का वन रखें तो माइनस वन के केस में ये जीरो हो जाएगा, और यहाँ पे माइनस वन रखे तो माइनस का वन बाई रूट टू, तो ऑब्वियस बात है पाई बाई फोर आ जाएगा। तो यहाँ पे टू वाला जो सॉल्यूशन होगा ना वो कंसिडर नहीं होगा, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम एक्स की वैल्यू रखते हैं, एक तो आपकी वैल्यू जाएगी जीरो और एक आ जाएगा माइनस का वन। तो जीरो रखेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा sine five pi by two minus, यहाँ पे जीरो रखेंगे तो कितना आ जाएगा कोस फाइव पाई आ जाएगा, ठीक है, प्लस यहाँ पे हम वैल्यू रखेंगे माइनस का वन, तो माइनस का वन और प्लस का वन कैंसिल हो जाएगा, है ना। यहाँ पे फिर आ जाएगा sine five pi by two और यहाँ पे आ जाएगा माइनस का कोस फाइव पाई। तो ये यहाँ पे आ जाएगा हमारा, ये देखो माइनस वन होता है इसका वैल्यू, तो प्लस वन और प्लस का वन टू हो जाएगा प्लस का। ये देखो sine pi by five pi by two जो होता है ना यहाँ पे टू पाई माइनस का, सॉरी पाई माइनस का pi by pi by two बोल सकते हैं, या फिर आ, इसको अगर हम से, देखें यहाँ पे तो ये है साइन थ्री पाई माइनस का पाई बाई टू, इसका ना सेकंड क्वाड्रेंट में, सेकंड क्वाड्रेंट में तो पॉजिटिव आ जाएगा, तो one by two plus one by two कितना आ जाएगा, वन आ जाएगा। तो टू प्लस वन की जो वैल्यू आएगी वो बेटा किसके बराबर आ जाएगी, थ्री के बराबर आ जाएगी, ठीक है। तो आंसर कितना आएगा यहाँ पे, थ्री आंसर आना चाहिए इसका। एक बार चेक कर लेते हैं। अच्छा सॉरी यहाँ पे वन है ना इसका, वन प्लस वन कितना आएगा, टू आएगा ना, टू प्लस टू आएगा फोर के बराबर, फोर आएगा इसका आंसर, सही है ना, फोर ही आएगा, ठीक है बेटा। क्वेश्चन थोड़ा सा आ, देख सकते हो आप, सॉल्वेबल है, मतलब सोल्व लेंदी थोड़ा सॉल्यूशन है इसका, हम इसको सोल्व कर सकते हैं पर बाकी है ना, ठीक है बेटा। चलिए इसी के साथ आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं बेटा। अगला क्वेश्चन हो जाएगा four minus one to one belongs to x, then number of solution of the equation sine inverse x is equal to two tan inverse x is equal to, है ना, ठीक है ना। इक्वेशन दे रखी है for x minus one to one belongs to x, the number of solution of the equation sine inverse x बराबर two tan inverse x is equal to, ठीक है, साइन इनवर्स एक्स बराबर क्या है, टू टेन इनवर्स एक्स लिखा हुआ है, ठीक है बेटा। तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड साइन ले लेंगे सोल्व करने के लिए। यहाँ पे आ जाएगा एक्स और वहाँ पे आ जाएगा sine two tan inverse x, जिसको हम लिख सकते हैं two x upon one plus x square, ठीक है, जिसको हम लिख सकते हैं two x upon one plus x square, ठीक है। अब यहाँ से एक्स को एक्स काटते हैं यहाँ पर, तो एक सॉल्यूशन मिस हो जाता है, वो है जीरो, तो हम लिख लेते हैं एक्स बराबर जीरो भी हो सकता है, ठीक है ना। तो यहाँ पे आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर टू, एक्स स्क्वायर की जो वैल्यू आएगी आ जाएगी यहाँ पे वन, एक्स की दो वैल्यू आएगी प्लस वन और माइनस का वन, माइनस वन हम कंसिडर नहीं करेंगे क्योंकि वो वहाँ पे ओपन ब्रैकेट है, तो प्लस वन हो जाएगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ सॉल्यूशन पूछा है तो दो आंसर आएगा इसका, ठीक है, दो हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे।
ठीक है, आई होप, uh, यहाँ पे आपने सारे क्वेश्चन देखे, ठीक है बेटा। हर एक क्वेश्चन को आप वैसे ही पॉज करके खुद से ट्राई करने की कोशिश करना। सॉल्यूशन आपके पास है, सॉल्यूशन आप यहाँ पे देख सकते हो बेटा, ठीक है। जहाँ पे भी कोई दिक्कत आएगी तो आप comment करके ज़रूर बताना, ठीक है बेटा। और, अ, all the best for next JEE Mains exam, ठीक है, टेक केयर।